शहर में मनपा के नाक के नीचे एजी और बीवीजी द्वारा कचरे की अवैध रूप से करोड़ों की भंगार बेचने की शिकायत के साथ शिवसेना उद्धव ठाकरे के गुट के शहर के प्रमुख नितिन तिवारी के नेतृत्व में सैकड़ों शिवसैनिकों ने nagpur महानगर पालिका कार्यालय सिविल लाइंस में कबाड़ घोटाला आंदोलन शहर प्रमुख शिवसेना नितिन तिवारी के नेतृत्व में किया। अति आयुक्त राम जोशी और घन कचरा उपायुक्त महल्ले के समक्ष तिवारी ने बताया कि nagpur मनपा अंतर्गत कचरा संकलन करने वाली एजी एवीएम बीवीजी कंपनियों द्वारा प्रतिदिन घरों तथा प्रतिष्ठानों से संकलित कचरे को खुले डंप में एकत्रित कर निजी तथा कंपनी कर्मचारियों द्वारा प्लास्टिक, जूते, चप्पल, खड्डा, कागज व इत्यादि कबाड़ वस्तुओं को कचरे से अलग कर लिया जाता है। बाद में उसे कंपनी गाड़ियों द्वारा शहर के विभिन्न निश्चित कबाड़ियों को बेच दी जाती है। कुछ कबाड़ी व्यवसायी जोन स्तर पर कंपनी के डंपिंग से बड़ी मात्रा में कबाड़ खरीद कर ले जाते हैं। शहर में प्रतिदिन दोनों कंपनियों द्वारा तकरीबन 10 लाख का कबाड़ बेचा जा रहा है। सबूत के तौर पर कबाड़ बेचते कंपनी गाड़ियों की जीपीएस फोटो कबाड़ी कारोबारियों के नाम व पता तिवारी ने राम जोशी को दिए हैं।
nagpur महानगर पालिका ने अविनाश ठाकरे जी के अध्यक्षता में एक समिति बनाई थी, जिसमें निष्कर्ष निकला। उस जांच समिति में बहुत लंबी रिपोर्ट थी, जिसमें एजी बीवीजी को बर्खास्त करने का आदेश हुआ। पता नहीं ऐसी क्या बात हुई, अतिरिक्त आयुक्त श्री राम जोशी साहब ने उसका बचाव किया और कंपनी को रोक लिया गया। आज मैं एक घोटाला, अभी थोड़े दिन पहले बायोमेडिकल घोटाला आपके सामने निकाला, मैं फिर से आज एक भंगार घोटाला आपके सामने लेकर आया हूं। घर से निकलने वाला, स्थापनों से निकलने वाला, प्रतिष्ठानों से निकलने वाला कचरा नियमतः एजी और बीवीजी द्वारा संकलित करके भांडेवाड़ी डंप में मूल रूप से इकट्ठा होना चाहिए, जिसके लिए भाड़ा nagpur महानगर पालिका 1950 और 1800 रुपये पर मैट्रिक टन के हिसाब से उनको देती है। इसके बावजूद कंपनी रैकेट चला रही है, कुछ राजनीतिक प्रतिरक्षण है उसके अंतर्गत। कंपनी कुछ प्राइवेट वर्कर के साथ और अपने वर्करों के साथ मिलकर ये संकलित कचरे को खुले में बस्ती वाइज एकत्रित करके खुला कर रही है, जिसमें से प्लास्टिक, जूते, चप्पल, खड्डा और भंगार की सामग्री सेग्रीगेट की जा रही है। नियम बाह्य होकर nagpur शहर के 35 कबाड़ियों को, जिनके नाम मैं आज प्रस्तुत करने वाला हूं, ऐसी गाड़ियां कबाड़ बेचते हुए जीपीएस फोटोग्राफ के साथ आज एविडेंस के साथ मैं लेकर आया हूं। आज मनपा आयुक्त को हम ये देने वाले हैं, हम ये कहने वाले हैं, और ये कबाड़ों की संख्या आप बड़ा निश्चिंत रहेंगे, तकरीबन 60,000 किलो रोज का कबाड़ बेचा जा रहा है। मैं सबसे निचली कीमत यदि पेपर की भी कॉस्ट लगाऊं, खड्डे की भी कॉस्ट लगाऊं, 15 रुपए किलो के भी हिसाब से पकड़ा जाए तो 9 लाख से 10 लाख का रोजाना कबाड़, रोजाना भंगार इस nagpur महानगर पालिका की संपत्ति से बेचा जा रहा है। इसका विरोध आंखें मूंदी हुई है। इतना बड़ा एनडीएस जिसको पगार जा रही है, कुछ काम नहीं कर रहा है। मैं आदरणीय तांबे साहब जो एनडीएस प्रमुख है उनको बताना चाहूंगा, मनपा आयुक्त साहब को बताना चाहूंगा, बड़ी अचरज की बात है कि मुख्यमंत्री साहब, आदरणीय मुख्यमंत्री साहब जो कि नगर विकास मंत्री हैं, आदरणीय गृह मंत्री, उनके मनपा में चोरी हो रही है भंगार की, और ऐसा शहर जहां के गृह मंत्री आदरणीय श्री उप मुख्यमंत्री साहब हैवीवेट नेता श्री देवेंद्र फडणवीस जी हैं, उनके शहर में भंगार कबाड़ी खरीद कर खरीद रहे हैं, वो भी मनपा की प्रॉपर्टी से। तो ये बहुत बड़ी विडंबना है। आज मैं पूरे दस्तावेजों के साथ, पूरे फोटोग्राफ के साथ, पूरे कबाड़ियों के साथ, मेरा ये कहना है कि विश्वासघात हो रहा है सरकारी संपत्ति के साथ, सरकारी संपत्ति की चोरी हो रही है, धोखाधड़ी हो रही है। तो 406, चार सौ तीन सौ उन्यासी, चार सौ बीस और अनेक 411, 410, 412, 413 कलम के तहत भारतीय दंड संहिता के अनुसार उनके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए, उन पर मामला दर्ज होना चाहिए। आज हमारी मांग है, अन्यथा रोड पे उतरकर शिवसेना इस nagpur महानगर पालिका को एक्सपोज करेगी।
तिवारी ने आरोप लगाया है कि शहर से एकत्रित होने वाले कचरा यह nagpur महानगर पालिका की संपत्ति है, इसे अवैध रूप से छटाई कर उसमें भी भंगार बेचना यह विश्वासघात है। मनपा के कारनामे का उल्लंघन कर धोखाधड़ी है, मनपा की संपत्ति की चोरी है। इसलिए तिवारी ने कंपनियों पर भारतीय दंड संहिता की संबंधित धाराओं के तहत मामला दर्ज करने की मांग करते हुए बारंबार कारनामों का उल्लंघन करने पर कंपनियों का ठेका बर्खास्त करने की मांग की, अन्यथा सरकारी तिजोरी पर चूना लगने गैरकानूनी कार्य के विरुद्ध शिवसेना रास्ते पर उतरकर तीव्र आंदोलन करने की चेतावनी दी। इस अवसर पर प्रीतम कापसे, शशिधर तिवारी, मुन्ना तिवारी, विशाल कोरके, ज्ञानलता गुप्ता, नीलिमा शास्त्री, राम कुकड़े के साथ सैकड़ों शिवसैनिक उपस्थित रहे। INBCN NEWS के लिए राजकुमार मोड़ के साथ क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट।